नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का Suhana Free classes में स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं आज आप सभी लोगों के सामने उपस्थित हूँ एक नए टॉपिक के साथ, जो कि आपके सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होता है। आज हमारा टॉपिक क्या है? मूल कर्तव्य। और जो है यह सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है, जो भी तैयारी कर रहे हैं, जैसे T G T, P G T, G I C, L T grade, NET, G R F, वह सभी मेरी इस वीडियो को देख सकते हैं और अपनी तैयारी और भी मजबूत कर सकते हैं। साथ ही साथ हमने प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर जाकर हम आप हमारे वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं और जो है फाइन आर्ट्स और भारतीय इतिहास और राजनीति विज्ञान की वीडियोस को देख सकते हैं। तो आइए अब हम अपनी टॉपिक की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा देखिए टॉपिक क्या है, मूल कर्तव्य। तो मैंने घटना चक्र से कुछ एमसीक्यू प्रश्न ले आए हैं और हमारा देखिए पहला प्रश्न यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है। तो आपको बताना है कि इस, इनमें से कौन सा एक प्रावधान मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है। यहाँ आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है भाग दो, भाग तीन, भाग चार और भाग चार आ। तो इन चारों में से आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, आपको यह बताना है। तो बच्चों आपका करेक्ट आंसर है डी, भाग चार आ, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। यही आपका मौलिक कर्तव्यों से क्या है, संबंधित है। आइए चलिए हम अपनी इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। व्याख्या क्या होता है आपको और अच्छी तरीके से समझ में आता है और साथ ही साथ कुछ और प्रश्न भी आपको मिल जाते हैं। भारतीय संविधान में 42वें संविधान संशोधन 1976 द्वारा भाग चार आ तथा अनुच्छेद 51 ए जोड़कर इसके अंतर्गत नागरिकों के मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया है, जो कि स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुतियों पर आधारित है। तो यहाँ देखिए बच्चों कई प्रश्न बनेंगे। पहला प्रश्न ये तो बनेगा कि किस संविधान संशोधन द्वारा फोर चार आ और अनुच्छेद 51 आ जोड़ा गया। तो यहाँ से पहला प्रश्न बनेगा, आप बताइएगा कि 42वें संविधान संशोधन 1976 द्वारा जो है ये भाग चार आ और अनुच्छेद 51 आ जोड़ा गया है। तो आप बताइए, और फिर एक प्रश्न और बनेगा कि भाग चार आ और अनुच्छेद 51 आ के अंतर्गत क्या जोड़ा गया है। तो आप बताइएगा इसके अंतर्गत नागरिकों के मूल कर्तव्यों को क्या किया गया है, नागरिकों के मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया है। और यह भी प्रश्न, एक और प्रश्न पूछेगा कि किस समिति की स्थितियों पर यह आधारित है, तो बताइएगा स्वर्ण सिंह समिति। कौन सी? स्वर्ण सिंह समिति की स्थितियों पर क्या था, यह आधारित था। आइए चलिए हम अपने दूसरे प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा दूसरा प्रश्न क्या पूछ रहा है कि भारतीय संविधान के किस हिस्से में मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया है। तो किस हिस्से में शामिल किया गया है वह आपको बताना है। यहाँ आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है भाग तीन, दूसरा है भाग चार आ, तीसरा है भाग पाँच आ और चौथा है भाग नौ। इन चारों में से आपका करेक्ट आंसर क्या होगा आपको वो बताना है। तो बच्चों आ, आपका करेक्ट आंसर है बी ऑप्शन भाग चार अब इस बिल्कुल करेक्ट है। यह जो है आपका इस हिस्से में आपका मौलिक कर्तव्यों को क्या किया गया है, शामिल किया गया है। आइए चलिए हम अपने तीसरे प्रश्न को देखते हैं। हमारा तीसरा प्रश्न क्या पूछ रहा है कि भारतीय नागरिक को मौलिक कर्तव्य संविधान के भाग में निहित है। तो आपको बताना है कि जो आपका मौलिक कर्तव्य है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ है, यह आपके जो है कि संविधान के किस भाग में निहित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए। पहला है संविधान के भाग एक में, दूसरा है संविधान के भाग तीन में, तीसरा है संविधान के भाग तीन आ में, और चौथा है संविधान के भाग चार का में। ऊपर भी आपको यही प्रश्न पूछा गया था। कई बार इन प्रश्नों को घुमा फिरा कर अलग शब्दों में पूछा जाता है, लेकिन आपको आंसर अगर सही पता है तो आप उसका सही करेक्ट आंसर लगाकर आते हैं एग्जाम में। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों? डी। संविधान के भाग चार का आ में जो आपका मौलिक कर्तव्य है यानी फंडामेंटल ड्यूटीज़ है, वह संविधान के किसमें, भाग चार का में जो है निहित है। आइए चलिए हम देखते हैं अपना चौथा क्वेश्चन। हमारा चौथा क्वेश्चन क्या है कि भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्य निहित हैं। फिर से वही प्रश्न देखिए पूछा है कि मौलिक कर्तव्य आपका किस भाग में निहित है, और यह प्रश्न आपको घुमा फिरा कर वही पूछ रहा है। पहला ऑप्शन देखिए संविधान के भाग नौ में, संविधान के भाग तीन में, संविधान के भाग चार में या संविधान के किसी भाग में नहीं। तो आप सभी लोग जानते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर इस प्रश्न का कोई भी विकल्प सही नहीं है, क्योंकि मौलिक कर्तव्यों का वर्णन हमारे संविधान भाग चार का ए में यदि विकल्प डी में उपरोक्त में से कोई नहीं होता तो उसे सही माना जाता है। आप सभी जानते हैं यहाँ पर लिखा है संविधान के भाग चार आ में, जबकि आपका जो है मौलिक कर्तव्य जो है संविधान के भाग चार का में है, तो यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। और इसमें बताया गया है कि यदि विकल्प डी में उपरोक्त में से कोई नहीं होता तो उसे ही क्या माना जाता है, सही माना जाता है। कभी-कभी परीक्षा में ऐसे प्रश्न पूछ दिए जाते हैं, लेकिन आपका करेक्ट आंसर क्या है कि संविधान के भाग चार का में ही आपका क्या निहित है, मौलिक कर्तव्य निहित है। आइए चलिए हम अपने पांचवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा पांचवा प्रश्न क्या पूछ रहा है कि वनों और पर्यावरण के संरक्षण हेतु भारतीय संविधान में किस में प्रावधान पाए जाते हैं। तो जो हमारे वन है और जो हमारा पर्यावरण है, एनवायरनमेंट है, उन सभी की रक्षा हेतु, संरक्षण हेतु उनको प्रोटेक्ट करने के लिए जो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में उसके किस भाग में, किस पार्ट में प्रावधान पाए जाते हैं, आपको यह बताना है। यहाँ आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है सूची तीन में समवर्ती है, जो कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत पर या अनुच्छेद फिफ्टीन वन आ मूल कर्तव्य पर या कहीं नहीं। यहाँ आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो बच्चों आपका करेक्ट आंसर यहाँ देखिए आपको दिया गया व्याख्या में वन एवं पर्यावरण के संरक्षण हेतु प्रावधान भारतीय संविधान के भाग चार एवं भाग चार का में है और दोनों खंडों में यह व्यवस्था 42वें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा की गई। सूची तीन समवर्ती सूची में 42वें संविधान संशोधन द्वारा वन को रखा गया है। इनका विवरण इस प्रकार है।
तो इसमें क्या कहा गया है कि वन एवं पर्यावरण के संरक्षण हेतु जो आपका भारतीय संविधान है, इसका प्रावधान भाग चार और भाग चार का में किया गया है और यह व्यवस्था किसके? फोर्टी टू संविधान संशोधन 1976 द्वारा की गई है। अब यहाँ देखिए सूची तीन, जिसमें समवर्ती सूची आती है। समवर्ती सूची वह होती है जिसमें जो आपकी केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों उस पर जो है उस विषय पर कानून बना सकती हैं। तो मे बी फोर्टी टू संविधान संशोधन द्वारा वन को क्या किया गया है, रखा गया है। अब यहाँ इसका विवरण दिया गया है, चलिए आइए देखते हैं। भाग चार अनुच्छेद फोर्टी एट का राज्य देश के पर्यावरण के संरक्षण तथा संवर्धन का और वन तथा वन्य जीवों की रक्षा करने का प्रयास करेगा। तो यहाँ से एक प्रश्न और बनेगा कि अनुच्छेद 48 का के अंतर्गत क्या आता है, तो आप बताइएगा। राज्य देश के पर्यावरण के संरक्षण तथा संवर्धन का और वन तथा वन्य जीवों को रक्षा करने का क्या करेगा, प्रयास करेगा, या भाग चार अनुच्छेद 48 का के अंतर्गत आता है। फिर यहाँ देखिए भाग चार का और अनुच्छेद 51 का का खंड छह के अंतर्गत क्या आता है, यहाँ दिया हुआ है। तो दिया है कि भारत के प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य है कि वह प्राकृतिक पर्यावरण की जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव में रक्षा करे और उसका संवर्धन करे तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखे। यह किसके अंतर्गत आता है, भाग चार का अनुच्छेद 51 का और खंड छह के अंतर्गत यह सभी आता है। यहाँ देखिए तीसरा है कि सातवीं सूची का की सूची तीन समवर्ती सूची के क्रम संख्या सत्रह का में वन को क्या किया गया, रखा गया। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का एक से अधिक विकल्प सही है। इसलिए यहाँ पर देखिए मैंने कहा आपको कि पहले व्याख्या को देख लेते हैं, उसके बाद फिर जो है समझ में आएगा। आशा करती हूँ आपको समझ में आया गया, आ गया होगा कि जो है समवर्ती सूची में भी इसको रखा गया है और वन के और पर्यावरण के संवर्धन को साथ ही साथ जो है भाग चार और भाग चार का में भी व्यवस्था की गई है और समवर्ती सूची में भी यह व्यवस्था की गई है। तो इसलिए इसके जो है एक से ज़्यादा ऑप्शन सही थे। और 51 अमूल कर्तव्य में मैंने आपको बताया कि इसमें भी यह व्यवस्था की गई थी कि जो है <coughs> भारत के वन एवं पर्यावरण का क्या करना होगा, संवर्धन एवं संरक्षण करना होगा। इसलिए एक से ज़्यादा ऑप्शन सही थे, इसलिए मैंने आपसे कहा पहले व्याख्या देख लेते। आइए अपने छठे प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा छठा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से भारतीय संविधान में नागरिकों के मौलिक कर्तव्य कौन-कौन से हैं। यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि नीचे में से नागरिकों के मौलिक कर्तव्य कौन-कौन से हैं। पहला है राष्ट्र ध्वज तथा राष्ट्रगान का सम्मान करना, दूसरा है आह्वान करने पर राष्ट्र को सेवा अर्पित करना, तीसरा है सामाजिक सुधार का प्रयास करना, चौथा है अपना अपनी साझा संस्कृति की समृद्धि धरोहर को महत्व प्रदान करना तथा उसका संरक्षण प्राप्त करना। यह चारों ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि इसमें से कौन-कौन से नागरिकों के क्या है मौलिक कर्तव्य है भारतीय संविधान में।
यहाँ देखिए सही उत्तर निम्नलिखित कूट में चिन्हांकित कीजिए। पहला है का खा गा, चारों दिया है, फिर का खा, फिर का खा गा, फिर खा गा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ दिया गया है सी, का खा घा, यह तीन ऑप्शन आपके बिल्कुल सही है। यहाँ देख, यहाँ देखिए राष्ट्रध्वज तथा राष्ट्रगान का सम्मान करना भारतीय संविधान में दिया गया है, यह हर एक नागरिक का क्या है, कर्तव्य है। फिर आवाहन करने पर राष्ट्र को सेवा समर्पित करना यह भी क्या है, हर नागरिक की कर्तव्य है, मौलिक कर्तव्य। और घा देखिए, अपनी साझा संस्कृति की समृद्ध धरोहर को महत्व प्रदान करना तथा उसका संरक्षण करना भी यह भारतीय नागरिक का क्या है, कर्तव्य है। तो यह तीनों क्या है आपका जो है सही है मौलिक कर्तव्य के आधार पर। तो आपका सी ऑप्शन क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। आइए देखिए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। राष्ट्रध्वज तथा राष्ट्रगान का सम्मान करना, आवाहन करने पर राष्ट्र को सेवा अर्पित करना तथा अपनी साझा संस्कृति की समृद्ध धरोहर को महत्व प्राप्त करना तथा उसका संरक्षण करना अनुच्छेद 51 का के अंतर्गत दी गई 11 मौलिक कर्तव्यों की सूची में शामिल है, जबकि सामाजिक सुधार का प्रयास करना यह मौलिक कर्तव्य नहीं है। तो ये जो सामाजिक सुधार का प्रयास करना है यह आपके मौलिक कर्तव्य में नहीं आता है, जबकि एक प्रश्न और बन सकता है कि ये आपके मौलिक कर्तव्य कितने होते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए आपके कितने मौलिक कर्तव्य हैं तो बताइएगा ग्यारह मौलिक कर्तव्य होते हैं। और यह किसके अंतर्गत, किस अनुच्छेद के अंतर्गत आते हैं, ये एक प्रश्न और बन सकता है, तो बताइएगा अनुच्छेद 51 का के अंतर्गत यह आते हैं। क्या अनुच्छेद 51 का और भाग भाग चार का के अंतर्गत, ठीक है। आइए चलिए हम अपने सातवें प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा सातवां प्रश्न क्या है, तो मैंने आपको ऊपर बता दिया था ना कि सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, हाँ मैंने बता दिया था। अब यहाँ देखिए सातवां प्रश्न है आपका कि भारत के संविधान में उल्लिखित नागरिकों के मौलिक कर्तव्य कितने हैं। मैंने अभी आपको ऊपर बताया कि मौलिक कर्तव्य आपके कितने हैं और किसके अंतर्गत आते हैं। यहाँ देखिए बच्चों चार ऑप्शन दिए गए हैं, नौ, दस, ग्यारह, बारह। आपको बताना है कि कितने नागरिकों के मौलिक कर्तव्य भारत के संविधान में यानी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए हैं। तो यहाँ देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या है, सी, ग्यारह मौलिक कर्तव्य। कितने ग्यारह मौलिक कर्तव्य हमारे भारत के संविधान में क्या किए किए गए हैं, दिए गए हैं। आइए चलिए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं जिससे आपको और अच्छी तरीके से समझ में आएगा। मौलिक कर्तव्यों की व्यवस्था स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के आधार पर 42वें संविधान संशोधन 1976 द्वारा की गई। तो यहाँ से एक प्रश्न और बनता है कि मौलिक कर्तव्यों की व्यवस्था किस समिति की सिफारिश पर की गई? तो आप बताइएगा मौलिक कर्तव्यों की व्यवस्था स्वर्ण सिंह समिति किसकी? स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर की गई। और साथ ही साथ यह भी पूछ सकता है कि किस संविधान संशोधन द्वारा यह की गई, तो बताइएगा फोर्टी टूवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा यह किया गया। यहाँ देखिए फोर्टी टूवें संशोधन 1976 के द्वारा भाग चार का तथा अनुच्छेद 51 का जोड़कर दस मौलिक कर्तव्य रखे गए। तो यहाँ से एक प्रश्न और बनेगा कि ये जो फोर्टी टूवें संविधान संशोधन 1976 हुआ था, इसके अंतर्गत क्या-क्या जोड़ा गया? तो आप बताइएगा भाग चार का जोड़ा गया और साथ ही साथ अनुच्छेद 51 का जोड़कर इसमें कितने दस मौलिक कर्तव्यों को रखा गया। फिर यहाँ देखिए एट्टी सिक्सवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा एक और मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया। इस प्रकार कुल ग्यारह में मूलतः तो पहले जब फोर्टी टूवां संविधान संशोधन हुआ तो दस ही मौलिक कर्तव्य रखे गए थे, लेकिन एट्टी सिक्सवां संविधान संशोधन 2002 द्वारा एक और मौलिक कर्तव्य जोड़कर कुल कितने हो गए? ग्यारह हो गए। आइए कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं। यहाँ देखिए एट्टी सिक्सवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा अनुच्छेद 51 का ट में जोड़े गए मौलिक कर्तव्य के अनुसार माता पिता या संरक्षक का यह कर्तव्य है कि वह छः से सोलह वर्ष के अपने बच्चों या प्रतिपाल्य वार्ड को शिक्षा का अवसर प्रदान करे। तो यह पूछा जा सकता है कि एट्टी सिक्सवें संविधान संशोधन 2002 द्वारा कौन सा अनुच्छेद जोड़ा गया? तो आप बताइएगा एट्टी सिक्सवें संविधान संशोधन 2002 द्वारा 51 का ट जोड़ा गया। और पूछा जा सकता है इसके अंतर्गत क्या आता है, तो बताइएगा माता पिता या संरक्षक का यह कर्तव्य है कि वह अपने छः से चौदह वर्ष के बच्चों को क्या शिक्षा का अवसर प्रदान करे, या किसके अंतर्गत आता है? यह आता है 51 का ट के द्वारा अंतर्गत, और यह आपके क्या मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत आता है। आइए चलिए हम अपने आठवें प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा आठवां प्रश्न क्या है कि निम्न में से कौन सा वाद मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है? तो मौलिक कर्तव्यों से कौन सा वाद संबंधित है जो आपका फंडामेंटल ड्यूटी है? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए। पहला है केशवानंद वाद, दूसरा है गोलकनाथ वाद, तीसरा है मिनर्वा मिल्स वाद और चौथा है रामशरणवाद। इन चारों ऑप्शन में से आपका करेक्ट क्या होगा आपको ये बताना है। तो आपका करेक्ट ऑप्शन है बच्चों डी, राम शरणवाद जो है आपका जो है मौलिक कर्तव्यों से क्या है संबंधित है। क्या है? राम शरणवाद, इसको याद रखिएगा, ये आपका इंपॉर्टेंट है। आप बताइएगा अगर आपसे कोई पूछे कि मौलिक कर्तव्यों का जो वाद है किससे संबंधित है, तो बताइएगा राम शरणवाद। यहाँ देखिए इसकी व्याख्या दी गई है।
गोलकनाथवाद, केशवानंदवाद और मिनर्वा मिल्स का मामला मूल अधिकार के संशोधन से संबंधित है, जबकि रामशरणवाद 1988 मौलिक कर्तव्य से संबंधित है। तो यहाँ से देखिए एक प्रश्न और, जो ये आपको गोलकनाथवाद, केशवानंदवाद और मिनर्वा मिल्स का मामला मूल अधिकार से संबंधित है, समझ में आया आपको, या फंडामेंटल राइट से संबंधित है। लेकिन आपका ये जो रामशरणवाद है जो कि कब हुआ था, 1988 में हुआ था। एक क्वेश्चन और बन सकता है कि रामशरणवाद किस सन में हुआ, तो बताइएगा 1988 में। रामशरणवाद आप किसका, किससे, फंडामेंटल ड्यूटीज से संबंधित है। आइए चलिए हम अपने दूसरे प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा देखिए यहाँ नौवां प्रश्न दिया हुआ है कि भारत के संविधान में निम्न में से कौन सा मौलिक कर्तव्य सम्मिलित नहीं है। आपको बताना है, पहली बात तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य होते हैं, तो आपको बताना है इन चारों में से आपके कौन से मौलिक कर्तव्य शामिल नहीं है। पहला ऑप्शन है आपका संविधान के प्रति प्रतिबद्धता एवं उसके आदर्शों के प्रति आदर करना, जन संपत्ति का संरक्षण करना, जन निर्वाचनों में मतदान करना, वैज्ञानिक सोच विकसित करना। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए, आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो सी सी आपका बिल्कुल सही ऑप्शन है। जन निर्वाचनों में मतदान करना या आपका जो है मौलिक कर्तव्य में नहीं आता है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। बाकी ये तीनों संविधान के प्रति प्रतिबद्धता एवं उसके आदर्शों के प्रति आदर करना, जन संपत्ति का संरक्षण और वैज्ञानिक सोच विकसित करना, यह सभी आपके मौलिक अधिकार में क्या है, मौलिक कर्तव्य में, सॉरी मौलिक कर्तव्य में आते हैं। आइए चलिए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। लोक चुनावों में मतदान करना भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल कर्तव्य नहीं है। तो जो आपके लोक चुनाव होते हैं उसमें वोट करना, मतदान करना भारतीय संविधान के अंतर्गत जो आपका फंडामेंटल ड्यूटीज़ में नहीं आता है। शेष सभी आपके क्या है, मौलिक कर्तव्य में वर्णित तत्व। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य पूर्व सोवियत संघ के संविधान से लिए गए हैं। इन्हें सरदार स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुति के आधार पर 42वें संविधान संशोधन 1976 द्वारा जोड़ा गया। तो एक प्रश्न और बनता है कि आपका जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ है यानी मूल कर्तव्य किसके संविधान से लिए गए हैं, तो आप बताइएगा यह जो आपका सोवियत संघ के संविधान से लिया गया है। कहाँ से मूल कर्तव्य आपका सोवियत संघ के संविधान से लिया गया है, यानी फंडामेंटल ड्यूटीज़ आपका रूस से लिया गया है। और साथ ही साथ ये किसके संस्तुति पे आधारित है, तो बताइएगा स्वर्ण सिंह के संस्तुति पर आधारित है। और कौन से संविधान संशोधन द्वारा यह लाया गया था, तो बताइएगा फोर्टी टूवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा इसको क्या किया गया, जोड़ा गया। आइए चलिए हम अपने दसवें प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा दसवां प्रश्न है कि भारत के संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा एक मूल कर्तव्य नहीं है। आपको बताना है इन चारों ऑप्शन में से कि कौन सा आपका मूल कर्तव्य नहीं है। यहाँ चार ऑप्शन दिए गए। पहला है लोक निर्वाचन में मतदान करना, दूसरा वैज्ञानिक मनोभाव का विकास करना, तीसरा है सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना और चौथा है संविधान में अबंध रहना और उसके आदर्शों का क्या करना, सम्मान करना। वही क्वेश्चन फिर से घुमा फिरा कर पूछा है, तो आप सभी जानते हैं इसका उत्तर क्या होगा। इसका उत्तर है लोक निर्वाचन में मतदान करना। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, यह आपके जो है मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत नहीं आता है।
बाकी वैज्ञानिक मनोभाव का विकास करना, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना और संविधान में आबंध रहना और उसके आदर्शों का पालन करना, यह सभी आपके मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत आते हैं। आइए देखते हैं हम अपना ग्यारहवां प्रश्न कि भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को धारित और रक्षित करना यह प्रावधान है। जो भारत की संप्रभुता है, एकता है, अखंडता को धारित और रक्षित करना यह किसका प्रावधान है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके संविधान की प्रस्तावना में, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में, मूल अधिकारों में या मूल कर्तव्यों में। तो रक्षित करना या किसका प्रावधान है? डी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, मूल कर्तव्यों में। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। फंडामेंटल ड्यूटीज़ का यह प्रावधान है कि वह भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को क्या करे? धारित और रक्षित करे। आइए चलिए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। इसकी व्याख्या कि भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को धारित करना और रक्षित करना भारतीय संविधान के तहत नागरिकों का क्या है? मूल कर्तव्य है। संविधान के अनुच्छेद तो भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को धारित करना या क्या भारतीय संविधान के तहत जो यहाँ के सिटीजन्स हैं इंडिया के, उनका क्या है? मूल कर्तव्य है, फंडामेंटल ड्यूटी है। और संविधान के अनुच्छेद 51 का में कुल 11 मूल कर्तव्यों का क्या वर्णन है? तो यहाँ से एक प्रश्न और बन सकता है, कितने कर्तव्यों मौलिक मूल कर्तव्यों का वर्णन है? तो बताइएगा ग्यारह, वो भी किसमें? अनुच्छेद 51 का में। और फिर यहाँ देखिए स्वर्ण सिंह समिति, मैंने आपको बार बार बताया कि स्वर्ण सिंह समिति द्वारा की सिफारिश पर ही फोर्टी टू संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा मूल कर्तव्य को क्या संविधान में क्या किया गया है? जोड़ा गया है। आइए चलिए हम अपने बारहवें प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा बारहवां प्रश्न क्या है कि किस समिति द्वारा भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्य को सम्मिलित करने की संस्तुति दी गई है? यहाँ चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। पहला है मेहता समिति, दूसरा है त्रेहान समिति, तीसरा है स्वर्ण सिंह समिति और चौथा है आयंगर समिति। यहाँ चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और आपको पता है कि इसका करेक्ट आंसर क्या है। मैंने आपको ऊपर कई बार बताया है कि स्वर्ण सिंह समिति, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। मैंने आपको बताया था स्वर्ण सिंह की समिति की सिफारिश पर ही मौलिक कर्तव्यों को फोर्टी टूवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा क्या किया गया, जोड़ा गया। समझ आया आप सभी को बच्चों? आइए चलिए हम अपने तेरहवें प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा तेरहवां प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से किस समिति की सिफारिश पर मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में जोड़ा गया? तो यहाँ चार ऑप्शन आपको दिए गए, वही प्रश्न घुमा फिरा कर पूछा गया। पहला है बलवंत राय मेहता समिति, दूसरा है अयंगर समिति, तीसरा है स्वर्ण सिंह समिति और चौथा है ठक्कर समिति। तो आप सभी लोगों को सही आंसर पता है इसका क्या होगा? स्वर्ण सिंह समिति। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर ही मौलिक कर्तव्यों को क्या भारतीय संविधान में क्या किया गया था, जोड़ा गया था। यहाँ पर देखिए स्वर्ण सिंह समिति आपकी सिफारिश पर जो आपका मौलिक कर्तव्य है उसको भारतीय संविधान में जोड़ा गया है फोर्टी टूवें संविधान संशोधन द्वारा, और कब 1976 में जोड़ा गया। और कितने जोड़े गए थे, दस मूल कर्तव्य जोड़े गए थे। लेकिन क्या हुआ, एट्टी सिक्सवें संविधान संशोधन द्वारा 2002 में जो है एक और जोड़ दिए गए, जिसकी वजह से 11 मूल कर्तव्य हो गया। और इस एट्टी सिक्सवें संविधान संशोधन द्वारा इसमें कहा गया कि जो आपके मा, माता पिता हैं वह जो है छः से लेकर चौदह वर्ष के बच्चों को क्या अनिवार्य शिक्षा प्रदान किया जाएगा, या इसके अंतर्गत कहा गया है या मूल कर्तव्य में। तो यहाँ पर आपके सारे प्रश्न समाप्त होते हैं मूल कर्तव्य से संबंधित, फंडामेंटल ड्यूटी से संबंधित। आशा करती हूँ कि आपको मेरे प्रश्न अच्छे लगे होंगे और आपको मूल कर्तव्य के बारे में सब कुछ पता चल गया होगा मेरे एमसीक्यूज़ के द्वारा और उसकी व्याख्या के द्वारा। और अगर मुझसे कोई भूल चूक हो गई होगी तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। और आपको कोई भी कमेंट करना हो या कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, उसका आंसर मैं ज़रूर करूँगी। और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.